नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, जंगल के जल्लाद kobi aur bhediya की इस शानदार comics को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Hari bhari maut। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ कुछ इस तरह का है। ओके, देख सकते हैं। ये पेड़ है या मकड़ी? ना ये पेड़ है ना मकड़ी, ये है Hari bhari maut। जंगल में जब भी कहीं मुसीबत या संकट खड़े होते हैं, ये जरूरी नहीं कि वहां पर भेड़िया ही मदद करने आए। बो फड्डा बचो, तड़प मत, शोर मत मचा, वरना शेर तुझे खा जाएगा। हाथ से भोजन निकलते देख शेर कुपित हो उठा। कड़ाक, आ फड्डा! चीख की आवाज शेर ने पहले सुनी। कुपित शेर ने अपनी दिशा बदल दी। फड्डा, हिरन को इस शैतान से बचा सकता हूं तो तुम्हें क्यों नहीं झाड़ी? अपना भोजन छीन ले जाने वाले को शेर ने फौरन ही पहचान गया था। ओफ, समझ गया, तुम मुझे पलटी खिलाने के चक्कर में है। शेर अपनी कोशिशों में कामयाब हुआ। उफ, शेर के चोट से फड्डा का दिमाग बुरी तरह से चकराया। आ! अपना जबड़ा उससे दूर रखना। कड़ाक! शेर अपना भोजन छीन ले जाने वाले को अपना भोजन बना लेने में सफल हो जाने वाला था। फड्डा उठो, फड्डा, फड्डा उठो। ऐसे जिंदाग्रास भेड़िया मौत के जबड़े से छीन लेता है। भूखा है तो जाकर किसी भेड़ बकरी को अपना आहार बना। ओह, इसके परिवार के बाकी शेर भी आ गए। फड्डा, वो देखो, भेड़िया पर मुसीबत नहीं बनने दूंगा इन शेरों को। जो जो विद्या का प्रयोग करना होगा मुझे। फड्डा के गले से निकलकर अजीबो गरीबो संकेत फैल रहे थे। संकेत की दिशा में बढ़ रही थी आदमखोर चींटी की फौज। चिटर चिटर चिटर। शेर भेड़िया को अपना आहार बनाने के लिए संयुक्त रूप से उस पर आक्रमण कर चुके थे। ओफ, आहार बदलने वाले थे। चिटर चिटर चिटर। आदमखोर उस पूरी जमीन पर आंधी के बादलों की तरह छाते चले गए। ये, ये क्या? मौत के बादल क्षणों में लौट गए। ओह, उफ। आदमखोर चीटे सभी शेरों को चट करके लौट गए। चिटर चिटर। उन्होंने मुझे क्यों छोड़ दिया? क्योंकि मैंने उन्हें केवल उन शैतान शेरों को ही अपना आहार बनाने का आदेश दिया था। तुमने?
हाँ, मेरा नाम फड्डा है और ये मेरी मंगेतर है झाड़ी। मैं कीट विद्या जुजू जानता हूँ, मैं कीटों से बातें कर सकता हूँ। किरच किरच, चलो वापस नीचे जाओ, अपना ऊपर कठोरवा तुम्हें अपना आहार बनाने के लिए तैयार बैठा है। देखो भेड़िया, ये कीड़ा वापस लौट रहा है। मदद के लिए धन्यवाद भेड़िया। कीड़ों से बातचीत विश्वास करने योग्य बात नहीं लगती, मगर आँखों देखा झूठ नहीं हो सकता। आँखों देखा झूठ नहीं हो सकता। Yes, come on come on come on. मेरे वर्षों की मेहनत इन कुछ क्षणों में या तो मिट्टी में मिल जाएगी या फिर, ओह यस यस, कम ऑन कम। चट चट। कोबी आ गया था। क्यों रे, मेरे शक्तिशाली भेड़िया फौज का सिपाही होकर तुम मकड़ी के जाले में कैसे फंस गया? और फंस गया तो फंस गया, फिर निकला भी नहीं। लानत है तुझ पर। कू कू कोबी देवता मदद करो। कोबी का नाम पूरा ही मिट्टी में मिला दिया तूने कमबख्त। कू कू आ। ओह, ये क्या, मुझे मकड़ी के जालों में कौन फंसा रहा है? पिच पिच। कू कू कोबी देवता, इसी ने तो मुझे भी फांसा था। <laughs> बकवास मत कर, तू क्या समझता है कि मैं इस मकड़ा पेड़ की गिरफ्त से छूट नहीं सकता? तू यही रुक, मैं अभी इसके टुकड़े टुकड़े कर डालूँगा। कोबी ने अपनी पूंछ बढ़ाई। पूंछ सामने किसी सखा से लिपट गई। कोबी एक झटके के साथ मकड़ी के जालों से छूट गया। देखा, मैं छूट गया। आ, आ, अब मैं उस पेड़ को आ, आ, अपनी गद्दा से तोड़ फोड़ डालूँगा। कू कू कोबी देवता, मैंने कुछ नहीं देखा। हे भेड़िया देवता, मदद। सटाक। ओफ, ये कैसा पेड़ है जो हाथ भी खींचता, हाथ भी खींचता है? कू कू, मैंने ये भी नहीं देखा कोबी देवता। <laughs> पर अब ये कुछ भी खींचने के लायक नहीं रहेगा। धार। मैंने ये भी नहीं देखा। <laughs> धार कू कू, तूने ये क्यों नहीं देखा? देख, अब जो मैं इसके साथ करूँगा वो देख। कौन है ये अजीबोगरीब अद्भुत प्राणी? इसके हाथ में हवा में से गद्दा कैसे प्रकट हो गई? ये मेरे स्पाइडर ट्री को खत्म करने पर तुला तुल गया है।
उफ, ये उसे नष्ट कर डालेगा। मैंने स्पाइडर ट्री को बनाया है, लेकिन फिर भी मैं इसे कोई निर्देश नहीं दे सकता ताकि ये अपने शत्रुओं का मुकाबला कर सके। कड़ाक, क्योंकि मैं इससे बात नहीं कर सकता और मेरे प्रयोग की ये नाकामयाबी मेरे प्रयोग की कमजोर नस है। ये कमजोरी कैसे दूर होगी? उफ। <laughs> मारा गया पेड़। पेड़ के टूटने से खून बह रहा है। इसके तनों में खून कहां से आ गया? आ गया तो आ गया, मुझे क्या, इसका इंतजाम करना होगा मुझे। फड्डा की शादी को अभी दो दिन बाकी थे। टोंक कबीले में शादी की तैयारियां जोरों पर थी। हाँ, यहाँ नगाड़े स्थापित करो, यहाँ सनाई, ठीक है, यहाँ नृत्य का आयोजन होगा। निमंत्रण पत्र बांटने की जिम्मेदारी खुद फड्डा ने उठा रखी थी। फूजो बाबा, मेरी शादी में जरूर आना। जरूर आऊंगा। भेड़िया कहाँ मिलेगा? भेड़िया को मिलना कोई दुर्लभ बात नहीं थी। भेड़िया, मेरी शादी में जरूर आना। नगाड़े की थाप पर जुगाली नृत्य होगा। शादी में तो आऊंगा, मगर मुझे नृत्य कहाँ आता है? नृत्य बहुत आसान है। दायां हाथ उठाकर बाईं टांग पीछे को तथा फिर भी फिर से जल्दी से बायां हाथ उठाकर दाईं टांग पीछे को करनी होती है। यही नृत्य होता है। जेन भी निमंत्रित थी। आऊंगी फड्डा, जरूर आऊंगी। मैं तो कन्या पक्ष की ओर से निमंत्रित हूं। झाड़ी ने स्वयं मुझे निमंत्रित किया है। यह आखिरी निमंत्रण पत्र बचा है कोबी के लिए, उसे ढूंढना मुश्किल होगा। थोड़ा विश्राम करता हूं, थकावट हो गई है। चप चप बेचारा कोबी और बेचारा जंगल, जिसकी अब सामत आने वाली थी। क्या कहा? फड्डा ने भेड़िया को दिया, बुढ़े ठुड्डे फूजों को दिया, जेन को दिया, सारे जंगल को दिया, पर अपनी शादी का निमंत्रण पत्र मुझे नहीं दिया, अपने कोबी देवता को नहीं दिया। मैं जेन को वहां जाने से रोकूंगा। घबराओ नहीं, मामूली चोट है, औषधि के लेप से ठीक हो जाएगी। अरे कोबी तुम? हाँ। क्या तुम फड्डा की शादी में निमंत्रित हो? हाँ, उसने तो तुम्हें भी बुलाया है। वो तुम्हें ऐसा निमंत्रण पत्र देने गया था। इस कहानी को यहीं खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां पे इसको शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय।